हेलो फ्रेंड्स, क्या हाल है आप सभी के? आशा करते हैं आप सभी अच्छे होंगे। एंड आप सभी को कॉन्ग्रेचुलेसन्स, आपने जो एसएससी Railway NTPC के लिए जो मुहिम चलाया था सरकार के अगेंस्ट, वो आप जीत चुके हैं। उसके लिए आप सभी बधाई के पात्र हैं। आप सभी को कॉन्ग्रेचुलेसन्स। एंड अब समय है कि आप अपने फुल पोटेंशियल, फुल एनर्जी से जो है इस एग्जामिनेशन में लग जाएं। बहुत ही बढ़िया वैकेंसी है ये, बहुत ही ज़्यादा नंबर में ये सीट्स आए हैं। तो अगर आप सही डायरेक्शन में सही तरीके से मेहनत करते हैं तो 110% आप जो है यहाँ पे सक्सेस होंगे और एक सीट लेके ज़रूर निकलेंगे। तो अपनी तैयारी को जो है वो पीक पे ले जाइए, फुल जो है आप पोटेंशियल से आप अपना इसमें जो है झोंक दीजिए एनर्जी को और एक सीट ज़रूर लीजिए। मैं आप सबसे जो है आशा करता हूँ। तो वीडियो को आज हम जो स्टार्ट कर रहे हैं, इसमें हम हिस्ट्री के सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं, हिस्ट्री के क्वेश्चंस कर रहे हैं। और ये स्पेशली जो है आपका एनटीपीसी, ग्रुप डी, मतलब ये सभी एग्जामिनेशन, चाहे बिहार के हो, यूपी के हो, जितने भी हिंदी भाषी स्टेट हैं, उन सभी में जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन होते हैं, उन सभी एग्जामिनेशन के लिए ये वीडियो सुपर इंपॉर्टेंट है। इसके एक सवाल को भी अगर आप स्किप करते हैं या छोड़ते हैं तो वो अपने रिस्क पे छोड़ेंगे, क्योंकि ये बहुत ही चुनिंदा सवाल है। और आप बस भरोसा करके चलिए, आपको हम जो है एनटीपीसी ग्रुप डी और जो बिहार और यूपी में जो एग्जामिनेशन एमपी में होने वाले हैं, उन एग्जामिनेशन से पहले पहले तक हम आपको 10,000 सवाल करवाएंगे जीके के, जीएस के। आप जीके और जीएस के प्रश्नों के लिए 100% हमारे चैनल पे रिलाय कर सकते हैं। अगर आप कोई भी चैनल यूट्यूब में नहीं फॉलो करते, सिर्फ आप हमारे चैनल से जीके जीएस कंप्लीट करते हैं, तो हम आपको 100% एश्योर करते हैं कि हमें जो 10,000 सवाल हम लोग इस चैनल पे करवाएंगे, इस 10,000 सवाल से बाहर आपका एक भी सवाल बाहर नहीं पूछा जाएगा, इसकी गारंटी हम लेते हैं। इतने चुनिंदे, इतने सेलेक्टेड प्रश्नों को हम आपको करवाएंगे, इतनी अच्छे अच्छे मॉडल क्वेश्चन को करवाएंगे कि उससे बाहर सवाल आपको बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेगा। सो आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, एक एक सवाल को देखें, सभी दोस्तों से शेयर करें। ये अब स्पेशली जो है 15 दिसंबर को जो है उसको टारगेट करके, जो सब इंस्पेक्टर का बिहार का एग्जाम उसको टारगेट, ग्रुप डी को जो एग्जाम है टारगेट, यूपी में जितने वेरियस एग्जामिनेशन एमपी में, झारखंड में, इन सभी एग्जामिनेशन को टारगेट करते हुए ये सिलेक्टेड क्वेश्चंस को लिया गया है। सो ये बहुत ही अच्छे प्रश्नों का कलेक्शन है, शुरू से अंत तक हर एक वीडियो को देखिएगा और आज से डेली बेसिस पे वीडियो आएंगे, ठीक है। तो सवाल शुरू करते हैं। पहला है कि पूर्व वैदिक या ऋग्वैदिक संस्कृति का काल किसे माना जाता है? तो देखिए, पूर्व वैदिक या फिर ऋग्वैदिक संस्कृति का काल कहाँ से कहाँ तक है? तो यह 1500 ईसा पूर्व से लेके 1000 ईसा पूर्व तक माना जाता है। कहाँ से कहाँ तक? तो 1500 ईसा पूर्व से लेके 1000 ईसा पूर्व तक। आपको बता दें कि सिंधु घाटी सभ्यता के बाद जिस नवीन सभ्यता का विकास हुआ उसे ही आर्यन या फिर वैदिक सभ्यता के रूप में जाना जाता था। मतलब जो सिंधु घाटी सभ्यता आप जानते हैं, हड़प्पा सिविलाइजेशन, उसके बाद जो दूसरा जो सिविलाइजेशन हमें देखने को मिला था वो था ऋग्वैदिक सिविलाइजेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर वैदिक संस्कृति का काल किसे माना जाता है? तो उत्तर वैदिक संस्कृति का काल किसे माना जाता है? उत्तर वैदिक संस्कृति का काल माना जाता है हजार ईसा पूर्व से लेके 600 ईसा पूर्व तक। कहाँ से? हजार ईसा पूर्व से लेके 600 ईसा पूर्व तक। आपको याद रखना है कि ऋग्वैदिक काल में आर्यों का जो निवास स्थान था वो सिंधु यानी कि सिंधु और सरस्वती नदियों के बीच में था, और बाद में धीरे धीरे जो है ये ऋग्वैदिक जो है लोग जो थे आर्यन जो पूरे भारत में फैल गए। लेटर वैदिक पीरियड में आप देखेंगे कि लेटर वैदिक पीरियड की जो सभ्यता थी उसका मुख्य क्षेत्र गंगा और उसकी सहायक नदियों में देखने को मिलेगा। जैसे कि मगध अंपायर थे और भी जितने भी सारे अंपायर थे वो सब गंगा के आसपास के क्षेत्रों में आपको देखने को मिलते हैं। साथ ही साथ ये भी पॉइंट आपको याद रखना है कि आरंभिक वैदिक आर्य जो थे वो पंजाब में केंद्रित एक कांस्य युग के समाज थे, कृषि आधारित ग्रामीण सोसाइटी थी उनकी। ठीक है, तो आपसे अगर पूछेगा कि वैदिक जो अर्ली वैदिक पीरियड के जो लोग थे वे कैसे थे, वे ग्रामीण थे और वे कृषि आधारित उनकी पेशा पेशा जो है कृषि थी, और आ, ये पंजाब में ये लोग केंद्रित थे और कांस को जो है यूज़ ये लोग करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि आर्य शब्द का क्या अर्थ होता है। तो देखिए आर्य शब्द का अर्थ होता है श्रेष्ठ या कुलीन। क्या होता है? श्रेष्ठ या फिर कुलीन होता है आर्य शब्द का। इसमें एक भी ऐसा प्रश्न है नहीं है जो आपके एग्जाम में नहीं आएगा या नहीं आ सकता है। इसमें जितने प्रश्न हम मैं करवाऊंगा, ये दस हज़ार जो मैं प्रश्न करवाऊंगा, दस हज़ार में दस हज़ार क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने के चांसेस हंड्रेड परसेंट हैं। सो आप एक भी क्वेश्चन स्किप अगर करते हैं तो वो आप अपने रिस्क पे करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऋग्वैदिक काल में विनियम में के माध्यम के रूप में किसका प्रयोग किया जाता था। देखिए ऋग्वैदिक काल में आप याद रखिएगा कि सबसे इंपॉर्टेंट जो कमोडिटी होती थी, जो धन होता था, वो होता था गाय। ठीक है, तो गाय का ही इस्तेमाल चीज़ों को अदला बदली के रूप में किया जाता था। तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा, गाय। विनियम के लिए जो है गाय को हम लोग इस्तेमाल करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऋग्वैदिक काल में समाज का स्वरूप किस प्रकार का था। तो ऋग्वैदिक काल में जो है समाज का स्वरूप किस प्रकार का था, वह था पितृसत्तात्मक। कैसा था? पितृसत्तात्मक था। नेक्स्ट क्वेश्चन है वैदिक कालीन लोगों ने सर्वप्रथम किस धातु का प्रयोग किया था। तो देखिए वैदिक कालीन के लोग जो थे उन्होंने सर्वप्रथम किस धातु का प्रयोग किया था, उन्होंने सर्वप्रथम तांबे का प्रयोग किया था। किसका? तांबे का। ऑप्शन सी क्या है, करेक्ट है। नेक्स्ट है कि वेदों की कुल संख्या कितनी है। देखिए वेदों की कुल संख्या चार है। ठीक है, आपका ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, चार वेद कुल होते हैं। ऑप्शन सी क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस वेद की रचना गद्य एवं पद दोनों में की गई है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि गद्य और पद दोनों में किस वेद की रचना की गई है। तो राइट आंसर है यजुर यजुर्वेद। यजुर्वेद की रचना जो है गद्य और पद दोनों रूप में इसकी रचना की गई है। यजुर्वेद आपको याद होगा कि इसमें मंत्र और यज्ञ से संबंधित बहुत सारी चीज़ों का वर्णन किया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा ऋग ऋग्वैदिक युगीन नदी परुष्णी का महत्व क्यों है? परुष्णी नदी जो है, अब वैदिक काल जब हिस्ट्री को पढ़ते हैं तो परुष्णी नदी बार बार आता है। परुष्णी नदी क्यों इंपॉर्टेंट है? परुष्णी नदी को आज वर्तमान में हम रावी नदी के नाम से जानते हैं, ठीक है। परुष्णी का आज वर्तमान नाम में क्या है? रावी नदी नाम है। और इसका इम्पोर्टेंस क्यों था? क्योंकि यहाँ पे जो था वो दशराग युद्ध के कारण जो है ये इम्पोर्टेंस है, यहीं पे ये युद्ध लड़ा गया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन कि ऋग्वेद में उल्लिखित कुल करीब 25 नदियों में सर्वाधिक इंपॉर्टेंट नदी जो महत्वपूर्ण नदी है कौन थी? देखिए ऋग्वैदिक काल में आप देखेंगे तो सबसे महत्वपूर्ण नदी कौन थी? वो थी सरस्वती। सबसे ज़्यादा सरस्वती का ही जिक्र ऋग्वैदिक काल में किया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है कि भारत का राष्ट्रीय वाक्य जो है, हमारे भारत का राष्ट्रीय वाक्य आपको पता है क्या है? यह है सत्यमेव जयते। ये कहाँ से लिया गया है, यह कहाँ से उद्धत है? तो देखिए सत्यमेव जयते जो है ये हमने लिया है मुंडोक मुंडकोपनिषद से लिया है। और मुंडकोपनिषद किसका हिस्सा है? तो मुंडकोपनिषद जो है यह किसका हिस्सा है? यह है अथर्ववेद का हिस्सा। याद रखेंगे यह किसका है? अथर्ववेद का यह हिस्सा है, जरूर याद रखेंगे, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सारे इनफैक्ट सारे प्रश्न पर। वेदांग किसे कहा गया है? वेदांग हम किसे कहते हैं? वेदांग कहते हैं उपनिषदों को। किसे कहते हैं? उपनिषदों को हम क्या कहते हैं? वेदांग। वेदांग का अर्थ होता है वेदों का अंग। ये वेद को जो है एक्सप्लेन करते हैं, उनको डिफाइन करते हैं, तो उपनिषद को हम क्या कहते हैं? वेदांग कहते हैं। नेक्स्ट है, ऋग्वेद का वह कौन सा प्रतापी देवता है जिसका 250 सूक्तों में वर्णन मिलता है? तो ऋग्वेद का सबसे प्रतापी देवता कौन थे? सबसे प्रतापी देवते थे इंद्र। सबसे ज़्यादा आप देखेंगे कि ऋग्वैदिक काल में इंद्र देव को सबसे ज़्यादा आराध्य माना जाता था और इनको सबसे ज़्यादा पूजनीय भी माना जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अस्तो मा सदगमय कहाँ से लिया गया है? ये कंप्लीट एक सेंटेंस है, पूरा श्लोक। इसमें जो बताया गया है कि हमें जो है अंधकार से प्रकाश की ओर ले चलो। अभी आपको पता होगा ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट किस लिए है, क्योंकि अभी हाल ही में लॉकडाउन जब हुआ था, प्रधानमंत्री ने एक दिन कैंडल जलाने का जो आह्वान किया था पूरे देश में, तो उस समय इस मंत्र को प्रधानमंत्री ने रिसाइट किया था, मतलब इस मंत्र को उन्होंने गाया था, अस्तो मा सदगमय, यानी कि हमें अंधकार से प्रकाश की ओर ले चलो। ये क्वेश्चन इसलिए इंपॉर्टेंट है, आप याद रखिएगा। तो ये कहाँ से लिया गया है? इसको लिया गया है ऋग्वैदिक काल से। कहाँ से? ऋग्वेद से लिया गया है। नेक्स्ट है, भारतीय संगीत का आदि ग्रंथ ग्रंथ कहा जाता है किसे? भारतीय संस्कृत का आदि ग्रंथ किसे कहा जाता है? देखिए संगीत और समा, म्यूजिक, ये सभी चीज़ें कहाँ पे अब जो है वर्णन इन सब का मिलता है? सामवेद में। सामवेद आप याद रखिएगा, इनमें जो है आपको म्यूजिक मतलब जो है ना इंजॉय करने की चीज़, इंटरटेनमेंट की चीज़ जो है यहीं पे आपको मिलेंगी। तो सामवेद जो है भारतीय संगीत का आदि ग्रंथ सामवेद को कहा जाता है। ऑप्शन डी क्या होगा? करेक्ट होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुराणों की संख्या कितनी है? तो देखिए पुराणों की जो कुल संख्या है वह है अट्ठारह, ठीक है, अट्ठारह पुराण कुल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्य भारत से आ, भारत में बाहर से आए और सर्वप्रथम बसे थे। ये एक कंसेप्ट है जो भारतीय इतिहास में बहुत ही जो कंट्रोवर्शियल है, बहुत लोग मानते हैं, बहुत लोग नहीं मानते हैं, लेकिन हम हमें दोनों ही पढ़ना है। तो अगर भारत, ये क्वेश्चन जो है पूछा गया कि अगर आर्य भारत में जो बाहर से आए थे वो आके सर्वप्रथम कहाँ पर बसे थे, तो आर्य जो है वो पंजाब के क्षेत्र में आके बसे थे बाहर से, ठीक है, आर्य जो है पंजाब के क्षेत्र में आके बसे थे। मीमांसा या पूर्व मीमांसा दर्शन के प्रतिपादक हैं, तो मीमांसा या पूर्व मीमांसा दर्शन के प्रतिपादक कौन हैं? वो हैं जैमिनी। जैमिनी मीमांसा और पूर्व मीमांसा दर्शन के प्रतिपादक है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जरूर याद रखेंगे आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऋग्वेद का कौन सा मंडल पूर्णतः सोम को समर्पित है? सोम यानी कि जो ड्रिंक होता है, अल्कोहल होता है, उसको समर्पित कौन सा जो है मंडल है? तो नौवां मंडल जो है, नौवां मंडल वो सोम को पूरी तरीके से समर्पित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आध्यात्म ज्ञान के विषय में नचिकेता और यम का संवाद किस उपनिषद में प्राप्त होता है? तो अध्यात्म एक टॉपिक पे डिबेट हुआ था, किनके किनके बीच में, तो नचिकेत और यम के बीच में हुआ था। ये डिबेट का पूरा वर्णन आपको कहाँ पे मिलेगा? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आपको कठोपनिषद में ये डिबेट आपको देखने को इसका वर्णन मिलता है, ठीक है, नचिकेत और यम के बीच में किस बारे में, तो आध्यात्म ज्ञान के बारे में डिबेट हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है, भारत के किस स्थल की खुदाई से लौह धातु के प्रचलन के प्राचीनतम प्रमाण मिले हैं? ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि देखिए लौह का जो है प्राचीनतम प्रमाण हमें कहाँ मिला है, ये ऑब्वियस है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। तो ये अतरंजी खेड़ा से मिला है। अतरंजी खेड़ा कहाँ है? तो अतरंजी खेड़ा ये उत्तर प्रदेश में है, और उत्तर प्रदेश में गंगा की सहायक नदी है काली नदी, काली नदी के किनारे ये बसा हुआ है अतरंजी खेड़ा। तो यहाँ से जो है हमें लोहे का जो है प्राचीनतम प्राचीनतम प्रमाण हमें मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वैदिक युग में प्रचलित लोकप्रिय शासन प्रणाली थी। तो वैदिक युग में जो शासन होता था, शासन व्यवस्था था, वो किस प्रकार का था? तो वैदिक युग में गणतंत्र था, उसमें बहुत से लोग जो है मिल के क्या करते थे, शासन चलाते थे, राज को चलाते थे। एक जगह पावर कंसंट्रेट यानी कि केंद्रित नहीं होता था, बहुत से लोग जो मिल के पावर को रेगुलेट करते थे, प्रशासन को चलाते थे। तो वैदिक कुल में प्रचित, प्रचलित कौन सा लोकप्रिय शासन था? ये था गणतंत्र, गणतांत्रिक व्यवस्था थी। नेक्स्ट है कि सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? तो सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? सबसे प्राचीन वेद है ऋग्वेदा। सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? ऋग्वेद। नेक्स्ट है आर्यों के मूल निवास स्थान के बारे में सर्वाधिक मान्य मत कौन सा है? तो आर्यों का जो है मूल निवास कहाँ था? तो ये माना जाता है कि आर्य मध्य एशिया के बैक्टीरिया से आए थे। कहाँ से? मध्य एशिया में बैक्टीरिया नाम का जो स्थान था यूरोप के आसपास, वहाँ से जो है मूल आर्य जो है भारत आए थे और भारत आने के बाद पंजाब के क्षेत्रों में बस गए थे। नेक्स्ट है प्राचीन भारत में निष्क, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, निष्क से जाने जाते थे। निष्क किसे हम लोग बुलाते थे? निष्क शब्द किसके लिए यूज होता था? देखिए निष्क जो है वह स्वर्ण आभूषण के लिए यूज होता था। किसके लिए? स्वर्ण आभूषण के लिए निष्क यूज होता था, सोने के लिए। नेक्स्ट है कि सर्वप्रथम चारों आश्रमों के बारे में जानकारी कहाँ से मिलती है? तो सबसे पहले जो है हमें चारों आश्रमों के बारे में जानकारी जो है वो हमें प्राप्त होती है कहाँ से? तो जाबालोपनिषद से। कहाँ से? तो जाबालोपनिषद से चार आश्रम। कौन कौन से आश्रम होते हैं? तो एक होता है ब्रह्मचार्य, जो कि आप स्टूडेंट्स हैं, आप हैं। इसके बाद गृहस्थ, जब आपकी शादी हो जाएगी। उसके बाद वनप्रस्थ, यानी कि जब आप जॉब करके रिटायर्ड हो जाएंगे। उसके बाद संन्यास, यानी कि अब जब गंगा चले जाएंगे और वहाँ अपने आप को त्याग देंगे और वहाँ मरने का इंतजार, अब जब है बॉडी को त्यागने, आत्मा को त्यागने का इंतजार करेंगे, तो वो संन्यास हो जाता है। तो चार आश्रम होते हैं, और ब्रह्मचारी, गृहस्थ, वनप्रस्थ और संन्यास। ये सभी का जो वर्णन आपको मिलेगा वो जाबालोपनिषद में मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गोत्र व्यवस्था प्रचलन कब, प्रचलन में कब आई? तो गोत्र व्यवस्था है जो प्रचलन में कब आई? यह प्रचलन में उत्तर वैदिक काल में आई। उत्तर वैदिक काल में गोत्र व्यवस्था का प्रचलन शुरू हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सभा और समिति प्रजापति की दो पुत्रियां हैं, पुत्रियां थीं, उसका उल्लेख कहाँ मिलता है? सबसे पहले देखिए प्रजापति इनको बोला जाता है, वैदिक काल में एक देवी थी, देवी का दर्जा दिया गया था प्रजापति को। इनको जितने भी क्रिएचर एग्जिस्ट करते हैं, क्रिएचर यानी कि जो इंसान, कीड़े मकोड़े, जितने भी कुछ जीवित जो चीज़ होते हैं, उन सभी का गॉड माना जाता था प्रजापति को। और बोला जाता था उनकी दो पुत्रियां थीं, वो कौन कौन थी? एक सभा और ये समिति। तो इस सब का उल्लेख जो है वो आपको कहाँ मिलता है? वो आपको अथर्ववेद में मिलता है। ऑप्शन डी क्या होगा? राइट, अथर्ववेद में जो है प्रजापति की दो पुत्रियां सभा और समिति का उल्लेख मिलता है। सुपर सुपर इंपॉर्टेंट सारे क्वेश्चन, मोस्ट सेलेक्टेड क्वेश्चन है ये सभी। प्राचीनतम व्याकरण अष्टाध्यायी के रचनाकार हैं, तो अष्टाध्यायी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। प्राचीनतम ये आपका व्याकरण है, संस्कृत व्याकरण, और इसके जो रचनाकार थे वो थे पाणिनि। ऑप्शन डी क्या होगा? राइट होगा। और लास्ट क्वेश्चन है कि ऋग्वैदिक आर्यों का मुख्य व्यवसाय क्या था? तो देखिए ऋग्वैदिक आर्यों का मुख्य व्यवसाय कृषि था। क्या था? कृषि था। सॉरी कृषि नहीं फ्रेंड्स, पशुपालन था। पशुपालन, ऑप्शन बी क्या होगा? राइट। पशुपालन जो है उनका व्यवसाय मुख्य यही था, पशुपालन व्यवसाय। तो आधारित कृषि आधारित थे वो लोग, लेकिन व्यवसाय इनका जो मुख्य था वो था पशुपालन। वो ग्रामीण जो है उनकी सभ्यता ग्रामीण थी। और गणतांत्रिक व्यवस्था थी और पशुपालन मुख्य व्यवसाय उनका मेन बिजनेस था। तो फ्रेंड्स ये थे थर्टी क्वेश्चन, लेकिन थर्टी क्वेश्चन के माध्यम से मैंने आपको मोर देन एट्टी नाइन्टी क्वेश्चन मैंने आपको एट्टी क्वेश्चन के आसपास करवा दिया है। इसी प्रकार से हम सारे क्वेश्चन को एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ क्लियर करते जाएंगे। और मैं फिर से आपको कह रहा हूँ कि जीएस की तैयारी के लिए आप हंड्रेड परसेंट हमारे चैनल पर रिले कर सकते हैं, आप भरोसा कर सकते हैं। दस हज़ार प्रश्न हम आपको एग्जाम से पहले कंप्लीट जरूर करवा देंगे। दस हज़ार प्रश्न में अगर एक भी सवाल आपका अगर एग्जाम में बाहर आता है, हमारे पढ़ाए गए यहाँ जितने भी लेसन्स बनाए जाएंगे उससे बाहर, तो आप हमें कह सकते हैं एक भी सवाल हम नहीं आने देंगे बाहर। जितने भी बुक अवेलेबल है, जितने भी मॉडल थे, जितने भी इंस्टीट्यूट के कोचिंग के क्वेश्चंस, उन सभी कोचिंग के क्वेश्चंस, बुक, सारे चीज़ों को हम यहाँ पे आपको कवर करवा देंगे। आपको इतना मदद करना है कि वीडियो को अपने सभी दोस्तों से शेयर कर दिए, जितने भी अब full fledged full energy full जोश के साथ जो तैयारी कर रहे हैं सिर्फ उन्हीं को शेयर करें, अननेसेसरी बच्चों को ना शेयर करें जिन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो लाइक अपना देते हुए जाएं इस वीडियो को। अगला वीडियो में मिलते हैं। Thank you, धन्यवाद, जय हिंद।